तो हमने अपनी पिछली वीडियो के अंदर देखा था कि हम एक Django के अंदर एक कैसे टू डू लिस्ट आइटम हम लोग बना सकते हैं और यहाँ पर हमने डिलीट और कंप्लीट दो बटन हमने दिए हुए थे। यहाँ पर टाइटल और डिस्क्रिप्शन है, यहाँ से आप जो है टू डू लिस्ट आप आइटम ऐड कर सकते हो और यहाँ से आप इसको अपडेट भी कर सकते हो, यानी कि अगर अगर कोई आइटम कंप्लीट हो गया तो उस पर आप क्लिक करके उसको कंप्लीट कर सकते हो। ओके, इस वीडियो के अंदर हम लोग यहाँ पर 404 पेज ऐड करने वाले हैं इसी प्रोजेक्ट के अंदर, ताकि अगर हम लोग यहाँ से कुछ भी अगर हम लोग यहाँ पर ऐड करते हैं तो ये कुछ इस टाइप का error न दे करके हम एक 404 जो पेज होता है ना वो हमें यहाँ पर रिवर्ट करे वो। तो यहाँ पर देखिए मेरे जो एप्लीकेशन उसका नाम है माई टू डू करके, और यहाँ पर मेरे पास टू डू नाम से एक ऐप है और टेम्पलेट्स मैंने बाहर ही रख रखे हैं यहीं पर, जो कि आप देख सकते हो एक index dot H T M L करके टेम्पलेट के अंदर टू डू फोल्डर है उसके अंदर है। और अगर आप टू डू के अंदर जाते हो तो यहाँ पर आपको मिलेगा व्यूज़ डॉट पी वाई करके। अब यहाँ पर जो हमारी व्यूज़ डॉट पी वाई है इसी के अंदर आपको जो भी फंक्शंस है वो सब दिखेंगे। जैसे कि यहाँ से हम लोग लिस्टिंग कर रहे हैं, यहाँ से क्रिएट कर रहे हैं, और ये कंप्लीट टू डू का है, और यहाँ से हम लोग डिलीट कर रहे हैं। तो अब हमें ऐड करना है यहाँ पे 404 पेज को। तो हम लोग क्या करते हैं कि सबसे पहले हम लोग यहाँ पर आते हैं जो आपकी मेन माई टू डू करके है, और इसके अंदर आपको मिलेगा U R S dot P Y, है ना। तो ये माई टू डू जो आपकी एप्लीकेशन है उसका है, ऐप का नहीं है, ऐप हमारा टू डू करके है। तो हमें चलना है अपने U R L dot P Y के अंदर। हम लोग यहाँ पे 404 पेज को हैंडल करने के लिए हम लोग यहाँ पे डाल देते हैं। तो हम लोग यहाँ पे डालेंगे हैंडलर 404। अब ये जो आपका हैंडलर 404 है इसके अंदर आप यहाँ पे डाल दोगे कि भाई आपके ऐप का नाम क्या है, जो कि है टू डू करके, और उसके अंदर हम लोग डालेंगे व्यूज़, क्योंकि हम लोग फंक्शन वहीं पे लिखने वाले हैं। और यहाँ पे हो जाएगा आपका हैंडलर 404 जो आपके मेथड का नाम है। तो मैं सेम रख रहा हूँ हैंडलर 404 करके, ठीक है। इसको सेव करते हैं और यहाँ पर हम इस नाम को कॉपी कर लेते हैं और हम लोग चलते हैं अपने टू डू ऐप के अंदर, जो कि यहाँ पर है। इसके अंदर मिलेगा व्यूज़ करके, तो ये रही आपकी व्यूज़ डॉट पी वाई, और इसके अंदर हमें वो मेथड डालना था जो था हमारा हैंडलर 404। तो मैं यहाँ पे डेफ और 404 नाम से एक जो है फोल्डर बना, एक जो है मेथड बना देते हैं जो कि है हैंडलर 404, और यहाँ पर हम लोग लेते हैं रिक्वेस्ट, और ये हो जाएगा आपका एक्सेप्शन, ठीक। और यहाँ से हम लोग रिटर्न करेंगे, और रिटर्न के लिए हम लोग यहाँ पे, और हम लोग यहाँ से रेंडर कर देंगे अपनी फाइल को। तो हम लोग यहाँ पे डालेंगे रिक्वेस्ट, और ये आपके फाइल का नाम जो कि हो जाएगा आपका चार सौ चार डॉट एच टी एम एल करके, और ये हो जाएगा आपका स्टेटस कोड जो कि है 404 का। अब ये जो हमारा हैंडलर 404 जो हमने फंक्शन यहाँ पे बनाया वो हमने यहाँ से उठाया था, यानी कि ये जो हैंडलर 404 का था। अब हमने इसको बता दिया कि भाई आपको 404 पेज आपको उठाना है। अब हम क्या करते हैं कि एक 404 नाम से जो फाइल है वो हम लोग यहाँ पे क्रिएट कर देते हैं। तो मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पर एक और फाइल बना लेता हूँ जो कि होगी आपकी 404.html करके। और हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ से ये आप CDN वगैरह अगर आप चाहें तो आप इसको उठा सकते हैं। हम इसको कॉपी करते हैं यहाँ पर और इसको यहाँ पर हम लोग पेस्ट कर लेते हैं और यहाँ से हम लोग डिव को क्लोज कर देते हैं और साथ में यहाँ पर आपको बॉडी भी क्लोज करना रहेगा और साथ में जो HTML है उसको भी, ठीक है। अब आप यहाँ पे जो भी आप कंटेंट लिखना चाहें वो आप यहाँ पर लिख सकते हो। तो मैं यहाँ पर एच वन टैग के अंदर आ, लिख देता हूँ कि 404 Page not found करके, ठीक है। और यहाँ से आप जो है 404 पेज आप डाल सकते हैं, Page not found. इसको सेव करते हैं, चलते हैं अपने ब्राउज़र पे और यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं कि जो अपना पेज था यहाँ पे चलते हैं, इसको करते हैं एक बार फिर से रिफ्रेश, एंटर करते हैं। तो अभी देखिए 404 पेज हमें नहीं दिख रहा है यहाँ पे, बल्कि ये जो आपका error पेज है वही दिखा रहा है। वो ऐसा इसलिए कर रहा है बिकॉज हमने यहाँ पर सेटिंग्स डॉट पी वाई के अंदर जो आपकी एप्लीकेशन है उसके अंदर चलेंगे आप और यहाँ से जो आपका डीबग है वो अभी ट्रू है, तो इसको आप यहाँ से फॉल्स कर दें। और फॉल्स करने के बाद आप अलाउड होस्ट के अंदर जो भी आपका होस्ट रहेगा वो आप डाल सकते हैं। तो आप यहाँ पे लोकल होस्ट या आप यहाँ पे स्टार डाल सकते हैं। फिलहाल के लिए आप इसको सेव करें और यहाँ पर चल के अगर आप इसको रिफ्रेश करते हैं तो अभी देखिए सर्वर error, अच्छा 500 अभी आ रहा है। ओके, यहाँ पर उसको 404 नहीं मिल रहा है, यहाँ पर आपको डालना रहेगा टू डू करके, बिकॉज हमारा जो फोल्डर है टेम्पलेट्स के अंदर अगर आप देखोगे, मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे टेम्पलेट्स फोल्डर, तो यहाँ देखिए टेम्पलेट्स फोल्डर है, टेम्पलेट्स फोल्डर के अंदर आपका टू डू फोल्डर है, उसके अंदर आपका 404 पेज है, है ना। तो ये उसको मिल नहीं रहा था, उसकी वजह से 500 का error आ रहा था। अभी आप इसको फिर से रिफ्रेश करें तो अभी देखिए 404 Page not found, ये आपका वही पेज है जो हमने यहाँ पर एच टी एम एल, यहाँ पर लिखी हुई थी, है ना। आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं, आप इसको कार्ड बना सकते हैं और पैडिंग आप देख सकते हैं 4, मार्जिन टॉप 4 ले लेते हैं और इस डी को क्लोज करते हैं, इसको सेव करते हैं। वापस से अगर मैं इसको यहाँ पर रिफ्रेश करता हूँ तो देखिए 404 Page not found करके, है ना। तो आप इसको अपने हिसाब से आप यहाँ पर डिज़ाइन कर सकते हैं और इस तरीके से आप अपने एक 404 पेज यहाँ पर आप बना सकते हैं।